हेलो फ्रेंड्स, ओम नमः शिवाय। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, लिखा हुआ है कि consider the element A, A element matrix है कोई ये, ठीक है। ए आपकी मैट्रिक्स है वन वन ज़ीरो वन, ठीक है। अब मैट्रिक्स में मैं एक बात शुरू में क्लियर करना, कर देना चाहता हूँ कि मैट्रिक्स में क्या होती है, मल्टीप्लिकेशन होती है, मतलब कि मल्टीप्लिकेशन आपकी क्या होती है, कंपोजिशन एक्ट करती है। जैसे ए, इसमें एडिशन कंपोजिशन नहीं होगी, मल्टीप्लिकेशन एक्ट कंपोजिशन होगी, ठीक है। The group is two by two, two by two की मैट्रिक्स है, mean two rows and two column की मैट्रिक्स है, ठीक है। दो क्या है, रोज हैं, एक ही रो आ गई, एक ही रो आ गई, दो की क्या है, कॉलम है, ठीक है, नॉन सिंगुलर, ठीक है। मैट्रिक्स है हैविंग यूनिट डिटर्मिनेंट, तो डिटर्मिनेंट क्या है इसका, यू, यू, यूनिट है, यूनिट का मतलब है एक ही ये डिटर्मिनेंट की वैल्यू क्या है, वन है, ठीक है। Over R, R is the real number, ठीक है। What is the order of A, order of A find out करना है कि ये जो ए मैट्रिक्स है ना, इसका ऑर्डर फाइंड आउट करो। तो आपको पता है कि यहाँ पे ये बोला गया क्वेश्चन में कि फाइंड ऑर्डर ऑफ ए। ये देखो सबसे पहले मैं ऐसे लिखता हूँ, फाइंड इसमें बोला गया है आपको फाइंड, ये देखो यहीं पे लिखा है what is order of A mean find order of A. अब ऑर्डर ऑफ ए को आप कैसे लिख सकते हैं, ऑर्डर ऑफ ए आपने फाइंड आउट करना है और वो किसके बराबर होना चाहिए, ठीक है, वो आपने फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब आपको पता है कि ए की वैल्यू क्या है आपके पास, ए की वैल्यू है आपके पास वन वन जीरो वन लिख दी मैंने, ठीक है। Now A square, A square की वैल्यू क्या आएगी, क्यों लिया मैंने ए स्क्वायर, क्योंकि ए इज़ एनी एलिमेंट, ये कोई एलिमेंट कोई मैट्रिक्स है, ठीक है। A is any matrix that belongs to in G, ठीक है, that belongs to G, so square of that matrix. मैंने आपको क्लोजर प्रॉपर्टी बताई है और पिछले क्वेश्चन हमने किए हैं तो ऐसे वैसे ही किए हैं। मैंने आपको बताया कि अगर कोई एक एलिमेंट जी में बिलोंग करता है और बी एलिमेंट जी में बिलोंग करता है, ठीक है, तो उन दोनों का जो प्रोडक्ट है, अगर कंपोजिशन क्या आपकी प्रोडक्ट की है, ठीक है, अगर कंपोजिशन एडिशन की होती तो दोनों का एडिशन भी जी में बिलोंग करता है, अगर कंपोजिशन प्रोडक्ट की है तो दोनों की कंपोजिशन क्या होगी, वो भी जी को बिलोंग करेगी। वैसे ही अगर हम कोई सेम, अब ए एलिमेंट आपके पास, ए मैट्रिक्स आपके पास वन वन ज़ीरो वन, ठीक है, ये अगर जी को बिलोंग करती है तो इसका जो स्क्वायर होगा, स्क्वायर बोलने का मतलब है कि ए डॉट ए मैंने सेम ही ले ली, यहाँ पे, यहाँ पे बी ले रहे थे, मैंने ए ही ले लिया, ठीक है, तो ये जो ये होगा इन दोनों का, ठीक है, इसका बोलने का ये मतलब है वन डॉट वन, फिर से ऐसे लिख दो तो वो भी क्या जो रिजल्ट आएगा ना इसका, वो भी किसको बिलोंग करेगा, जी को बिलोंग करेगा, ठीक है। ये मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में भी अच्छे से बताया है, ठीक है। तो ए स्क्वायर जो आएगा आपका वो आ गया वन वन लिख दिया मैंने, जीरो वन और वन वन जीरो वन लिख दिया क्योंकि ए की वैल्यू आपके पास है, ठीक है, तो ए स्क्वायर को ऐसे करके लिख दिया मैंने ए डॉट ए, ठीक है। तो अब आपको ने पढ़ी होनी प्लस टू में है ये, ठीक है, कि कैसे इसको सोल्व करते हैं। तो इसको सोल्व करते हैं टेकिंग रो बाय कॉलम, ठीक है, कि पहले फर्स्ट एलिमेंट लो वन आ गया आपका, फिर then after first element से ऑपरेट करो वन इंटू वन आ गया आपका वन, यहाँ पे प्लस आ गया वन इंटू ज़ीरो, तो वन इंटू ज़ीरो क्या होता है ज़ीरो, तो आपके पास यहाँ पे क्या बच गया वन। वैसे ही आप ऑपरेट कर सकते हैं इजीली, ठीक है। यहाँ पे आ गया टू, यहाँ पे आ गया ज़ीरो, यहाँ पे आ गया वन, ठीक है। अगर यहाँ पे एक ट्रिक बताऊँ तो ये ट्रिक रहेगी कि ये तीन एलिमेंट कौन से, ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीनों सेम रहेंगे हर एक। जब या तो ए स्क्वायर निकालो ये, या फिर ए क्यूब निकालो, ठीक है, ये तीनों सेम रहेंगे, वन ज़ीरो वन, बस चेंज क्या होगा, ये होगा। अगर स्क्वायर निकाल रहे हो ना तो यहाँ पे टू लिख देना, अगर ये करने नहीं आता आपको सोल्व करने, ठीक है, वरना काफ़ी ईजी होता है ये सोल्व करना, ठीक है। ए क्यूब, ठीक है, A cube is equal to A square dot A, ठीक है, तो ये आ गया आपका one two A square, A square की वैल्यू क्या आ गई आपके पास वन टू जीरो वन, ठीक है, डॉट ए ऐसे करके लिख सकता हूँ ना मैं ए क्यूब को, ठीक है, ए की वैल्यू क्या है वन वन जीरो वन, ठीक है, तो वन यहाँ पे अब क्यूब है, ठीक है, तो मैंने बोला है तीन कर दो और बाकी एज it is जैसे ए के एलिमेंट थे one zero one one zero one, ठीक है, अप टू सो ऑन। ऐसी ए एन की वैल्यू निकालेंगे आप, ए एन इक्वल टू, अब देखो जब ए क्यूब था तो यहाँ पे ए स्क्वायर डॉट ए आ रहा था, जब ए एन है तो A raised power N minus one, क्योंकि तीन था यहाँ पे दो आ रहा था, यहाँ पे एन है तो एक कम आएगा, ठीक है, एन माइनस वन तभी लिखा मैंने, ठीक है, डॉट डॉट ए आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे वन मैंने बोले तीन एलिमेंट सेम रखो, वन जीरो वन मैंने एज it is लिख दिए। अब यहाँ पे क्या आएगा, जैसे टू आ रहा था, ठीक है, जब टू था, अब यहाँ पे एन माइनस वन है तो यहाँ पे भी क्या आएगा N minus one dot A, A की वैल्यू तो आपको गिवन ही है वन वन जीरो वन। जब आप इसको ऑपरेट करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, जो एन है वही पावर आ जाएगी वन, यहाँ पे सिर्फ यही चेंज होगी, मतलब एन आ गई जीरो वन, ठीक है, ये आ गया। अब आपको पता है कि ऑर्डर ऑफ ए आपके पास फाइंड आउट करने के लिए बोला था, तो A raise to the power N की वैल्यू अगर ऑर्डर ऑफ ए है, इसका ऑर्डर एन है, तो इसकी वैल्यू तो ई के बराबर आनी चाहिए, ठीक है। यही हमारे पास यहाँ पे यही ए रेस्ट पावर एन का कंक्लूजन किस पे बना, एन पे बना, वन एन जीरो वन, ठीक है। तो इसका बोलने का मतलब है कि जब ये चीज़ अप्लाई करेंगे ना ए रेस्ट टू पावर एन, तो हमारे पास बनी वन एन जीरो वन, ऐसी बनी ना, तो वो किसके बराबर आनी चाहिए, ई आइडेंटिटी, और आइडेंटिटी क्या होती है, identity element in matrix multiplication one zero zero one, इसके बराबर आना चाहिए, बट ये थोड़ी आया इसके बराबर, ये तीन एलिमेंट तो सेम आए वन जीरो वन, देखो वन जीरो वन, बट ये चौथा जीरो के बराबर आना चाहिए, बट चौथा जीरो के बराबर नहीं है भाई, ये तो एन है, ठीक है। तो इसका बोलने का मतलब है कि ये आइडेंटिटी, ये, ये क्या है, आइडेंटिटी की वैल्यू आई, मतलब यहाँ पे आई लिख देते हैं हम, या तो ई लिख लो, ठीक है, कोई चक्कर नहीं, आपने पीछे से ई लिख, ई लिख, लिखते आए तो ई लिख लो, ठीक है। तो A raise to power N doesn't belong to E because E की वैल्यू क्या है वन जीरो जीरो वन, यहाँ पे सिर्फ इसकी वजह से, क्योंकि ये कंपोजिशन चेंज होती है हर क्वेश्चन में, यहाँ पे टू आ गया था जब आपने स्क्वायर किया, यहाँ पे फिर थ्री आ गया, बाकी तो सेम ही रहे थे, तो जब एन करेंगे तो यहाँ पे एन आ जाएगा सिंपली, बट यहाँ पे आना क्या चाहिए था, वन आना चाहिए था, ऐसे ऐसे करते जब हम एंड तक पहुँचते तो वन नहीं आया, ठीक है, तो वो वन नहीं आया तो आइडेंटिटी के बराबर नहीं आया ये, ठीक है। तो A raised power N doesn't belong to E, इसका बोलने का क्या मतलब है कि order of A doesn't exist, ठीक है। नाउ ये छोटा सा टॉपिक है, ठीक है, इसको भी समझा देता हूँ मैं आपको। इडेम्पोटेंट एलिमेंट्स क्या होते हैं, I D E M P O T E N T elements हैं ये इडेम्पोटेंट्स एलिमेंट्स, ठीक है।
तो ये क्या होते हैं, अगर कोई एलिमेंट है आपका ए जो कि जी को बिलोंग कर रहा है, ठीक है, तो is said to be idempotent if square of that elements mean A square equal to A, mean square of that element is equal to the element that belongs to group G, ठीक है। ये लिखा मतलब कि अगर कोई ए जी को बिलोंग कर रहा है तो उसका सिंपली इसका स्क्वायर कर दो, इसका स्क्वायर क्या हो गया ए स्क्वायर, तो किसके बराबर होगा, जो ये एलिमेंट था उसी के बराबर होगा, ठीक है। ये लिखा मैंने यहाँ पे। नाउ अब आपका क्वेश्चन है इस पे कि show that if G is a group then A belong to G, कोई एक एलिमेंट है जी इज़ एन इडेम्पोटेंट। इसका बोलने का मतलब ध्यान यहीं से क्लियर कर लो कि इडेम्पोटेंट मतलब बोल दिया इसने, तो इडेम्पोटेंट का मतलब है कि A square equal to A. जैसे यहाँ पे भी ए ही दिया हुआ है आपके पास, तो इडेम्पोटेंट कब होगा, जब ए स्क्वायर जो है ए के बराबर होगा। ना ये इतना तो आपका क्लियर कर दिया आपने। And only, and only if A equal to E, अगर ए की वैल्यू ई के बराबर है then, uh, the identity of G, A equal to E the identity of G, ठीक है। नाउ अब आपने क्वेश्चन किया, ये आ गया आपके पास क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जी कोई आपका ग्रुप है एंड ए जी को भी बिलोंग कर रहा है, इज एन इडेम्पोटेंट। इडेम्पोटेंट कब होगा, आपको पता है कि इडेम्पोटेंट तब होगा जब A square equal to A के बराबर होगा, ठीक है। अब नाउ ए स्क्वायर को आप कैसे लिख सकते हैं, ए डॉट ए में लिख सकते हैं, और आ गया यहाँ पे तो ए ही है तो यहाँ पे ए लिख दिया मैंने, ठीक है। अब नाउ ए डॉट ए, ठीक है, मैंने ऐसे लिखा ए डॉट ए। अब इसको मैं ए को, इस ए को पता है कैसे लिख सकता हूँ मैं, ए डॉट ई लिख सकता हूँ मैं। इसको क्यों लिख सकता हूँ ए डॉट ई, because देखो आपके पास आ गया था ऐसे, कोई जी आपको बोला है कि जी बी ए ग्रुप, ठीक है, G be a group and A belong to G and such that A is idempotent. Idempotent है तो आपको पता है ए स्क्वायर किसके बराबर होना चाहिए, ए के बराबर होना चाहिए। नाउ ए स्क्वायर को मैं तोड़ के लिख सकता हूँ ए डॉट ए, और ये आ गया ए, ए के बराबर, ठीक है। नाउ अब आप इस ए को, इस ए को बता रहा हूँ मैं, इसको कैसे लिख सकते हैं आप, ए डॉट ई ऐसे लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं, क्यों मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया कि ये बिल्कुल बारीक कंसेप्ट होते हैं, अच्छे से समझने होते हैं। जब आप की एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी आप प्रूव करते थे ग्रुप में, ठीक है, तो अब मैंने वहाँ पे बोला गया था आपको, सर ने भी बताया था कि जब भी आइडेंटिटी एलिमेंट को ऑपरेट करती है, मीन जब भी ऐसी सिचुएशन आती है कि आइडेंटिटी ऑपरेट्स ऑन एलिमेंट्स, किसी ऑपरेट करती है एलिमेंट्स के साथ, मीन या तो मल्टीप्लाई होती है या ऐड होती है, तो आपका रिजल्ट एलिमेंट ही आना चाहिए, ये बोला गया था, ठीक है। और मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि जब ए डॉट आइडेंटिटी एलिमेंट को ऑपरेट करेगी तो हमारे पास रिजल्ट तो ए ही आएगा, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यही लिखा मैंने, ठीक है, A dot A equal to A dot E, ठीक है। और मैं ये आपकी सुविधा के लिए मैंने यहाँ पे लिख दिया equal to A, mean A को ही लिखा हमने ए डॉट ई, ठीक है। नाउ अब इसको भूल जाओ, ठीक है, मैं तो मैंने आपको समझाने के लिए लिखा है, इसको कैंसिल ही कर दो यहाँ से, ठीक है।
अब now by left cancellation law, आपको बताया है सर ने left cancellation law, left cancellation का लॉ का मतलब है कि ये एलिमेंट और ये एलिमेंट जो लेफ्ट में एलिमेंट है वो क्या कर देंगे आप, कैंसिल कर देंगे। यही मीनिंग है ना लेफ्ट कैंसिलिंग का, ठीक है, कैंसिलेशन लॉ का। तो आपके पास क्या बच गया, ए इक्वल टू किसके बराबर आ गया, ई के बराबर, जो आपने क्या करना था, प्रूव करना था, आपको बोला गया था। नाउ आपने कन्वर्स प्रूव करना, मतलब उल्टा चल के आपने यहाँ तक पहुँचना, ठीक है। Now let आपके पास आ गया A equal to E, equation number आपने क्या दे दी, वन दे दिया। Now convert आपके पास we shall prove that A is an idempotent, आपने इडेम्पोटेंट से चले थे कि ए इडेम्पोटेंट है, तो आपने A equal to E prove किया। Now converse से चले, जब आपके पास ए इक्वल टू ई जो रिजल्ट आया वो रिजल्ट से आपने ये क्वेश्चन प्रूव करना है। Mean A equal to E है अगर, तो आपने प्रूव करना है कि ये क्या इडेम्पोटेंट है एलिमेंट, that is कि ए स्क्वायर इक्वल टू ए, क्योंकि इडेम्पोटेंट कब हो गए, जब ए स्क्वायर की वैल्यू किसके बराबर होगी, ए के बराबर। Now equation number one आपके पास ए इक्वल टू ई है, ठीक है, इससे चलना है वो आपने, तो आप कैसे करके इसको इस, इस वाली को किस तरह से ऑपरेट करें ताकि ये आ जाए। सिंपल है यार, ए से ऑपरेट कर दो दोनों साइड, मीन ए से मल्टीप्लाई कर दो, तो ए से जब आपने मल्टीप्लाई किया तो ये यहाँ पे आ गया ए डॉट ए, और यहाँ पे जब मल्टीप्लाई किया तो A dot E, A dot A आ गया, A square and A dot E आ गया ए के बराबर, because when identity operate on elements we get elements, but when inverse operates on, when two, when inverse operate on an elements we get identity, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया पिछले वीडियो में, ठीक है, कि जब भी इनवर्स किसी एलिमेंट को ऑपरेट करता है तो हमें आइडेंटिटी मिलती है, और कभी जब आइडेंटिटी किसी एलिमेंट को ऑपरेट करती है तो हमें एलिमेंट मिलता है, ठीक है, वो एलिमेंट जिस पर ऑपरेट कर रही होती है, ठीक है। तो हमने वो प्रूव कर दिया कि स्क्वायर ए के बराबर आ गया, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट क्वेश्चन को करते हैं, ठीक है। Thank you.